बात करेंगे अब सिंग राशी की कैसा रहने वाला है सिंग राशी वालों के लिए 2023 बिलकुल देखिए सिंग राशी वालों की अगर हम बात करें तो सिंग राशी वालों के लिए साल 2023 मध्यम रहने वाला है कुछ मामलों में खीक रहेगा और कुछ मामलों में खराब रहेगा मिला जुला साल सिंग वालों के लिए ये दिखाई दे रहा है अगर हम स्वास्त की बात करें तो अपनी छाती का, अपने चस्ट की समस्याओं का हड्डियों का और रक्त चाप का, ब्लड प्रेशर का बहुत ध्यान रतना चाहिए इस साल में इन इलाकों में आपको सेहत की दिखकतें हो सकती है अगर आपकी राशी सिंग राशी है और आपको डाइबिटीज की समस्या है मधुमेह की समस्या है, तो जरा भी लापरवाही मत करिएगा क्योंकि डाइबिटीज की वज़ज़ से आपकी दिखकतें बहुत जादा हो सकती है तो जितना संभव हो इस साल में अपने शुगर को डाइबिटीज को कंट्रोल में रखिएगा सिंग राशी वाले वैसे तो सामाननिता अनुसाशित होते हैं लेकिन इस साल आप ज़्यादा अनुसाशन रखिएगा अपने रूटीन पर अपने लाइफ स्टाइल पर जीवन चरिया पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा तो आप स्वस्त रहेंगे धन संबंधी काम अगर आप बनाना चाहेंगे पैसे कमाना चाहेंगे तो वो काम आपके लिए धीरे धीरे बनेंगे और उस काम के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी केवल भागे के भरोसे इस साल पैसा नहीं मिलेगा ये बात जरूर है कि इस साल की शुरुवात में अगर आप कोशिश करें तो आपको नई संपत्ती का लाब हो सकता है नई प्रोपल्टी आप इस साल की शुरुवात में ही खरीच सकते हैं अगर योजना बना रहे हैं तो शुरुवात में ही इस पर काम करिए साल के अंत में विवाह के लिए प्रियास कर सकते हैं अगर आप अविवाहित हैं तो ये वर्ष आपके विवाह के लिए बहुत अच्छा सावित होगा खास तोर से अगर आप अप्रेल से लेकर दिसंबर तक और खास तोर से अक्तूबर, नवंबर, दिसंबर वाले समय में आप विवा के लिए प्रयास करें तो विवा जरूर हो सकता है तो देखिए इस साल चीजे मिलेंगी, धीरे धीरे मिलेंगी और हर चीज के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी इस साल जितनी मेहनत करेंगे उतना ही फल आपको प्राप्त होगा इस साल भागे का चक्र बहुत मजबूती से आपके साथ नहीं रहने वाला है क्या उपाय करेंगे ताकि साल भागेशाली हो, लाब हो सके भगवान सूर्य को निट्य प्रातह जल अर्पित करिएगा सादा जल, प्लेन वॉटर, डेली मॉर्निंग सूर्य भगवान को पूरे साल चड़ाईएगा गायत्री मंत्र अगर आप जपें तो आपका मन मजबूत होगा आप स्वस्त रहेंगे और मेहनत थोड़ी सी कम करके फायदा बढ़ सकेगा रोज सुबह 108 बार गायत्री मंत्र जपिएगा एक तांबे का छेद वाला सिक्का लीजिएगा और इसको लाल धागे में डाल करके मंगलवार को अपने गले में पहनिएगा ये आपकी स्वास्त की समस्याओं से सुरक्षा करेगा लेकिन साथी साथ इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आपका रूटीन आपकी जीवन चरिया भी बेहतर बनी रहे ये तो बात हुई सिंग राशी यानि की लियो अब बात कर लेते हैं कन्या राशी यानि की वर्गो वालों के लिए कैसा रहने वारा है साल 2023 बिलकुल कन्या वाले 2022 में थोड़े बहुत मुश्किलों में थे साल के मध्य में ये साल उतनी मुश्किल तो नहीं दिखा रहा है लेकिन ये साल भी कह रहा है कि भाई चीजें मिली जुली रहेंगी चीजें मिली जुली आपके जीवन में दिखाई देंगी कैसे होंगी स्वास्थ का मामला अच्छा है आपके लिए स्वास्थ के मामले में इस साल आपके सुधार होगा और पहले की तुलना में आप बहतर महसूस करेंगे स्वास्थ की समस्याएं आपकी कम होंगी किसी पुरानी बीमारी से छुटकारा मिल सकता है कोई पुरानी बीमारी चली आ रही थी, वो पुरानी बीमारी आपकी शान तो हो सकती है आर्थिक मामले, पैसे के मामले और संपत्ति के मामले आपके साधारण रहेंगे पैसा रहेगा लेकिन एवरेज, प्रोपर्टी रहेगी लेकिन एवरेज पैसा बाटने से इस साल बचिएगा क्योंकि अगर आपने उल्टा सीधा पैसा बाटा भरोसा करके या गलत जगह इन्वेस्टमेंट कर दिया बिना सोचे समझे तो आपका मेहनत से कमाया हुआ पैसा फश सकता है तो इस साल पैसा बाटने में सावधानी रखिएगा और पैसे के इन्वेस्टमेंट में चाहे आप शियर बाजार में इन्वेस्ट कर रहे हैं चाहे आप प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं कहीं भी इंवेश्टमेंट कर रहे हैं उसमें सावधानी बनाए रखिएगा अभी इस साल में वाहन और संपत्ती बहुत जरूरी ना हो तो मत खरीदियेगा वाहन तो एक बार फिर भी सोच सकते हैं लेकिन संपत्ती को लेकर जब तक बहुत ज़्यादा आश्वस्त ना हो जाएं तब तक ना खरीदें क्योंकि वहाँ पर पैसा फस जाने की संभावना दिखाई दे रही है अगर आप अविवाहित हैं तो जादा से जादा आपकी शादी इस साल तै हो सकती है शादी होने की संभावना उतनी प्रबल नहीं है लेकिन हाँ जीवन में प्रेम संबंधों की शुरुवात हो सकती है शादी फाइनल हो सकती है रिष्टे बेहतर हो सकते है ये सब तो हो सकता है लेकिन विवाह हो जाने की संभावना अभी इस साल में नहीं है अब इस साल को बेहतर और भागिशाली कैसे बनाएं अपने लिए रोज सवेरे पूरे साल में ब्रिहस्पती मंत्र का जब करियेगा ओम ब्रिम ब्रिहस्पतये नमह ओम ब्रिम ब्रिहस्पतये नमह इस मंत्र का पूरे साल रोज सुबा जब करियेगा बहुत राहत मिलेगी आपको हर ब्रिहस्पती वार किसी निर्धन व्यक्ति को केले का दान करिएगा या गाए को केला खिलाईएगा उससे भी आपको लाब होगा और चांदी आपको किसी न किसी रूप में जरूर पहननी है चांदी का छला पहनने चांदी का कड़ा पहल ले, चांदी की चेन पहल ले, अगर आप चांदी धारन करते हैं, तो चांदी धारन करने से आपकी financial condition काफी अच्छी बनी रहेगी.